नमस्कार दोस्तों, चेहरे पर यदि एक या दो तिल हों तो वो अच्छे लगते हैं और खूबसूरती का प्रतीक भी माने जाते हैं, लेकिन उनकी संख्या ज़्यादा हो जाए और लगातार बढ़ रही हो तो ये परेशानी का सबक बन जाते हैं। आमतौर पर हम इनका इलाज लेजर थेरेपी ही मानते हैं और इसलिए हम इसे रोज़मर्रा की ज़िंदगी में नज़रअंदाज कर देते हैं। हम आपके लिए लेकर आए हैं कुछ घरेलू उपाय जिनके ज़रिए आप अपनी इन तिल के निशानों को या फिर इन तिलों को बहुत ही आसानी से धीरे-धीरे कम कर सकते हैं। तो आइए जान लेते हैं कुछ ऐसे ही उपाय। सेब का सिरका, एप्पल विनेगर। सेब का सिरका बहुत ही ज़्यादा कामगर है आपके तिलों को हटाने के लिए। रात को सोते समय पहले चेहरे को अच्छे से धो लीजिए। इसके बाद सेब के सिरके से चेहरे पर हल्की हल्की मसाज कीजिए और इसे रात भर लगा रहने दीजिए। सुबह उठकर चेहरे को धो लें। ये विधि रोजाना करने से पहले तो आपके तिल धुंधले पड़ेंगे, उसके बाद धीरे धीरे जड़ से खत्म हो जाएंगे। चलते हैं अगले उपाय की ओर। लहसुन का पेस्ट। लहसुन की एक या दो कली का पेस्ट बनाइए और उसे तिल की जगह पर रख लीजिए और उसके बाद उस पर एक बैंडेज लगा दीजिए। रात भर इसे ऐसे ही रहने दीजिए। ये विधि तिल हटाने में बहुत ही कारगर मानी जाती है। अगला उपाय है नमक और प्याज का पेस्ट। एक प्याज और थोड़ा नमक लीजिए। प्याज को छीलकर और पीसकर इसका पेस्ट बना लीजिए और इसमें फिर छोटा चम्मच नमक मिलाकर तिल वाली जगह पर रख लीजिए। ये विधि आपको दिन में कम से कम दो या तीन बार करनी होगी। सुविधा के अनुसार आप इसे रात में भी कर सकते हैं। चौथा उपाय है केले का छिलका। केले के छिलके का एक टुकड़ा लीजिए और इसके अंदर वाला हिस्सा तिल पर रखकर ऊपर से बैंडेज रख लीजिए। रात भर इसे ऐसे ही रहने दीजिए। इस विधि से तिल जड़ से सूख कर निकल जाता है। तो ये थे चार उपाय जिनके द्वारा आप अपने तिलों से पा सकते हैं निजात। एक या दो तिल आपके चेहरे पर खूबसूरत लगता है, लेकिन अगर ये बढ़ने लगे तो आप कोई एक उपाय अपना सकते हैं। इसी के साथ ही दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए, अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नया नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद दोस्तों।